जो भी सब हुआ है शारचर की वज़े से हुआ है इंपिटस ही वन आफ दी बेस्ट कोचिंग्स है पेपर को हेंडल करने के लिए सबसे बेस्ट टेक्निक होती है जो कि तो प्रोबिबली मेरा एल आर और जादा बिगड़ जाता तो यू केंड डू इट अच्छा यह क्या है यह भी आप बच्चों को बता है यह बहुत अच्छी चीज लगी थी मुझे आप यह कीजिए कि सबसे पहले आगे कि फ्रंट साइट पर वो क्वेस्टन दिख लीजिए जो से बन माऊंगा क्योंकि यह इसकी मैनत के है यह इस निंसेट के एको टॉपर से मिलते हैं आस्ता से जिनकी ओल इंडिया रैंग 195 है जो की MP मंसोर से है तो आस्ता सबसे पहले तो 195 के लिए धेर सारी सुपकामना है थैंक यू सो मच और आस्ता ने भुपाल क्लास्रूम में पढ़ाई की हुए और सबसे खाज बात है कि इसने फाइनल के साथ यह राइग अचीव किये बीच बीच में समिस्टर एक्जाम थे घर भी गई मंसोर ज्यादा दूर नहीं बट के साथ कंप्रोमाइज नहीं किया तो आज सा मैं चाहूंगा कि आपकी जो सक्सेज जनली इंटायर कव आपने सोचा और किस दंग से बिप्रेशन स्टार्ट कि और दोनों को कैसे मैनेज किया यह बच्चों को आप बताए जी साथ फर्स्ट अफ वाल जो भी सब हुआ है शा करना ही था कि BCA के आगे क्या करना है क्योंकि BCA alone is a degree is not sufficient तो फाइनली रिसर्च करी और निमसित के बारे में पता चला और जब पता करा तो इंपिटस ही one of the best coachings है और शरत सर्च के बारे में पता चला इनके previous student से बात हुई तो फाइनल हुआ के हाँ इंपिटस जॉइन करना है पर क्योंकि मेरा फाइनली रियर चल रहा था तो मैं online ही जॉइन कर पाई थी फिर्स्ट मैंने लास्ट यर जो लबेच स्टार्ट हुई थी जून एंडिंग में वो मैंने जॉइन करी थी और कॉलेज के साथ online manage किया है लाइक सुबह कॉलेज जाती थी फिर आके शाम को निमसित की पढ़ाई classes कवर करना सर्की worksheets वगेरा दिसेंबर तक वो चला है and then final semester जब मेरा था तब हमें सिर्फ major project बनाना था और attendance compulsory नहीं थी and I use that and then I come to Bhopal ताकि मैं यहां आकर अपना 100% दे सको पूरा attention मेरा ज्यादा निमसित पर है सके क्योंकि मुझे degree पर इतना ध्यान देना नहीं था तो मैं यहां आ गई शरत्सर के guidance में मैंने यहां पर रहकर पांच महीं नहीं बहुत अच्छे से preparation की है यहां का environment यहां के students सब ने बहुत support किया है even मैंने exams दी है जाके project बनाया है पूरा सब कुछ लेकिन फिर भी सब manage हो गया है क्योंकि शरत्सर ने बहुत help की है पहले अस्ता ने देखिए और यहां प्रिप्रेशन की जनवरी के बाद आया सब बहुत कॉमन होता कई बच्चे जब मुझसे पूछते हैं आप की बाहरते से सार अभी दोनों manage कैसे करें मैं बोलता हूं आप स्टार्टिक में तो online पड़ते हैं जब आपको लगया वोपाल manage होगा की नहीं या कर पाऊंगी की नहीं वो जब बताओ क्योंकि बच्चे यह जब जानते हैं तो वो आपने आप में सही decision ले पाते हैं Sir, ऐसा मुझे एक बार लगा था जब मैं online में थी तब offline में आने के बाद ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि यहां पर बहुत सारे लोग हैं जो आपकी mental health का ध्यान रखते हैं कि आप किसी चीज का ज़ादा pressure तो नहीं ले रहे हो क्योंकि जब भी pressure ज़ादा होता था मैं यहां पर अशारचर से बात कर लिया करती थी और वो मुझे बहुत help करते थे और जब मैं online में थी और मेरी 5th semester की exams चल रही थी MST and DST one by one हुई थी और वो इतना ज्यादा उस वाक लोड हो गया तो क्योंकि मेरी internship चल रही थी साथ में मेरी coachings चल रही थी प्लस college और NMSET की पड़ाई तो उस वक्त बहुत ज्यादा हो गया था कि can I even do it मैं यह भी question करने लगी थी पर तब घरवालों ने बहुत support किया कि कि जितना हो पा रहा है करो नहीं होगा तो आगे drop का option है पर क्योंकि घरवालों का support था तो वो चीज हो पाई और आज यही result आया है तो आज सादे को आपने अच्छा rank अचीव किया यह सब किया अब इस बार का paper थोड़ा different pattern का था कई बच्चों से रॉंग भी होगए simple question भी कैसे handle किया तीनों section को कि जन से handle किया हमने test paper में हर variety के लिए थे questions वहाँ जाके आपको क्या-क्या feel आया वह जहूर शेयर करो और साथ में अपना score बताओ बच्चों को मेरा overall score रहा है 485.5 paper को handle करने के लिए सबसे best technique होती है जो कि आपको सब teachers भी बोलेंगे और यह चीज़ आपको भी हमेशा रखनी रहेगी कि कोई mindset नहीं रखना है पहले से क्योंकि इस बार बहुत लोग उने बोला था कि इस बार paper बहुत easy आएगा क्योंकि pattern change हो रहा है हर exam में होता है कि जब भी कोई नया change होता है तो paper easy आता है बट जिन बच्चों ने वह mindset बना लिया था उन्हों को probably इस बार problem आई होगी मैंने यही trick use करी कि मैंने कोई mindset नहीं रखा जब मेरे सामने questions आए मैं कभी भी वह चीज लेके गई ही नहीं थी कि आज यह PYQ आएंगे मुझे वो ढूणना है कि PYQ कौन से आएंगे मुझे सबसे पहले यह questions ढूणने कि मुझे कौन से आते हैं या फिर वो कि मुझे सिर्फ tick करने हैं जो मुझे आते हैं नहीं जो questions दिख रहे हैं उन्हें solve करो जो नहीं बन रहे हैं skip करो सबसे पहले mathematics section खुला था ठीक है लगा कि questions नहीं बन रहे हैं तो जितने बने जितने ज्यादा स्यादा attempt कर सकती थी with minimizing wrong ones वो किये देन LR पर shift वही था कि sir एक ही चीज बोलता है कि जब आप एक section से दूसरे section पर switch करें तब कभी भी आप पुराने section का pressure दुसरे section पर ले करना जाएं जैसे मैं इस LR पर switch किया अगर उस लग में यह सोचने में लग जाती कि maths में इतने काम attempt रहे हैं अब LR में क्या होगा तो probably मेरा LR और ज्यादा बिगड़ जाता but क्योंकि मैंने LR के o section को जब start किया तो मैंने सिर्फ LR पर focus किया इसलिए मैंने वहां भी अच्छा किया then उसके बाद computer and then English और impetus पर होने का एक फाइदा यही है कि अबर सारे subjects पर इतना अच्छा फोकेस किया जाता है कि मैं सारे sections का score काफी अच्छा रहा है सिर्फ एक section का नहीं सारे sections में score इतना च्छा है कि हाँ मैं actual मैं बता सकती हूँ कि मैंने सारे sections attempt किये हैं आज था यह बताव उपने juniors को क्या message देना चाहोगा तो अगर आप जितना जल्दी जॉइन कर पाएं उतना आपके लिए better रहेगा क्योंकि college के साथ it is hard तो अगर आप जितना जल्दी जॉइन करेंगे तो आप small portions में उस पूरे syllabus को cover कर सकते हैं आपके उपर last year में इतना ज्यादा pressure नहीं रहेगा लेकिन अगर आप last year में भी करते हैं तो you can do it क्योंकि last semester तक आते आते pressure बहुत कम हो जाता है college में आपको सिर्फ अपने major project पर ध्यान देना होता है जैसा कि मैंने किया था कि last year में मुझे पता था कि मैं अब मैं ज्यादा focus कर सकती हूं अपने next step पर तो मैंने इसलिए online join कर लिया था आप लोग भी पहले online join करके देखिए अगर आप manage कर पा रहे हैं तो आप उसको continue करिए देन अगर आपको लगता है कि आप इसमें अपना और ज्यादा attention देना चाहते हैं अपना और ज्यादा focus देना चाहते है तो आप offline shift कर लिजिए लेकिन ऐसा नहीं है कि college के साथ possible नहीं हो पाता है क्योंकि college एक limited arts के लिए होता है निमसिट की पढ़ाई भी एक limited arts के लिए आप करेंगे और आप करेंगे आप करेंगे आप करेंगे बस वही है कि आप पहले online करके देखिए if you think you can do it then do it कि मैं आपको एक और बात बताता हूं कि आस्ता जब यहां से एक्जाम के बाद धर जा रहे थी तो उसने कुछ impetus के juniors के लिए कि सर कोई बच्चा है तो इसको दीजिए तो आस्ता जड़ा आप ही बताईए एक तो आपने डाइरी दी थी मुझे कुछ इसने बहुत ही important short notes बनाए थे जिनको किस दंग से इसने use किया वह आपको बताएगी यह भी तो मैं चाहूंगा कि आप यह बच्चों को बताएं कि किस दंग से आपने papers के analysis किया और क्या-क्या important चीज़े आपने ध्यान लखे सबसे पहला offline आने का फाइदा ही यह हुआ था कि मैंने test analysis पर focus किया है और यह चीज़ online में सर हमेशा बोलते थे कि test analysis कीज़े बट कभी इतना ध्यान दिया नहीं कि analysis किया पर इतने अच्छे से किया नहीं जो यहां पर आने के बाद analysis किया improvement इतना जल्दी दिखा है score में rank में तो वो चीज़ थी और plus computer का जो मेरा score रहा है computer plus English वो इसलिए क्योंकि मैंने बाहर का कोई content नहीं पढ़ा है जितने भी questions यहां पर आये थे test में उन सबको मैंने एक notebook बनाई थी and then I just used to do कि मैं सारे questions को note कर लिया करती थी plus with options और answers या तो मैं साथ में लिख लेती थी या फिर पीछे जब भी मुझे revise करना होता था तो बस इन ही questions को मैं revise कर लिया करती थी और आप लोग मानेंगे नहीं लेकिन computer में most of the questions वही आये थे जो यहां पर walk में करवाए गए थे हमें बिल्कुछ सही बार बोली शिवन सान ने जो करवाय था स्यूटी में भी और जो निमसेट में पूरा portion ही भी था और उसका फायदा हर बच्चे को मिला अच्छा यह क्या है यह भी आप बच्चों को बता है यह बहुत अच्छी चीज लगी थी मुझे तो एक बार बच्चो है कि most frequently पूछे जाते हैं या फिर standard questions है formula based questions है जो कि आपको याद ही रखने है आप यह कीजिए कि सबसे पहले आगे की front side पर वो question लिख लीजिए and then उसके back side पर उसका answer और अगर आपको लगता कि explanation की need है तो उसको short में explain कर दीजिए then जब भी आप at the end of the day आपने दिन भर में जितने भी flashcards बनाए है आप एक target रख लीजिए कि आपको सोने से पहले और मेंसे कोई से भी 50 questions revise करने मैं generally यह किया करती थी कि मेरी roommate जो थी hostel में वो मेरे same हम लोग same stream से भी नहीं है but still I asked her कि तुम मुझसे please questions पूछो and then हम रोज रात को 50 questions revise कर लिया करते थे उससे होता है कि अ तो यह बहुत ही helpful चीज है you can easily carry it anywhere और last exam के जब दो दिन बचे थे तब मैंने यही किया है कि सिर्फ इन ही flashcard से पढ़ाए करें मैंने कोछ extra नहीं पढ़ा था यह concept मुझे काफी अच्छा लगा और इसलिए मैं आप लोगों के साथ शो कर रहा हूं देखिए यह फ्लाइस काड़ है जिन questions में आपको दिक्कति यहां लिखा है पीछे उसकी formula और short text लिखी जब भी आप बैठे जैसे आप क्या होता हम कई वर पढ़ने बैट आम सोचते ह बैठे तो हम हमेशा बुक कोल के पढ़ें यह चोटी चीज अपने सामने रख ली खाना खा रहे हैं कहीं गूम रहे हैं कहीं जा रहे हैं आप पांच-पांच मैंट में भी यूज कर सकते हैं इसको कोई जवीनी की घंटों की पढ़ाई पर इससे आप बहुत कम समय में सकते किसे क्योंकि चीज की Regular clairolor फाइडा मिला और ऐसे में आपको बोलूएं आप भी अपने आपको 25 26-27 के legit कर रहे हैं तो अभी से Pacific के साहरे हीकि में करेके साथ समय stimulker कर दणी करिये अकर किसीज की चीज सही समय पर की जाए तो उसके रिजल्ट भी बहुत पॉजिटिव होते हैं तो आसका आप ने बहुत अच्छा रहेंक अचीव किया अब आप अच्छा एनाइटी भी अचीव करेंगे तो वन्स अगें कंग्रिश्रूलेशन और अल्ट बेस्ट थैंक यू सब्सक्राइब अजय किया झालेशन आप अच्छा एनाइब